नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। ShukraKanyaRashiMein गोचर करेंगे और कन्या राशि में पहले से केतु विराजमान है। 25 अगस्त को जब ShukraKanyaRashi में आएंगे तब ShukraKanyaRashi में नीच के होंगे। अगर हम ज्योतिष की माने तो सभी ग्रहों की उच्च और नीच की स्थिति राशियां बताती हैं, लेकिन शुक्र का कन्या राशि में आना और साथ में केतु का साथ मिलना, वैसे तो शुक्र जीवन में ऐश्वर्य, रोमांस, धन धान्य, वैवाहिक सुख, वाहन सुख, भूमि सुख, भवन सुख सब देने वाला है, पर कन्या में आने के बाद वो 18 सितंबर तक कन्या में ही रहेंगे। शुक्र नीच राशि में आ रहे हैं तो ऐसे में आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि नौ ग्रहों में शुक्र को प्रेम का, धन दौलत का, विलासिता का, ऐश्वर्य का, स्त्री सुख का, वाहन का, सुख का कारक माना गया है। शुक्र हमें भौतिक सुख भी देता है। शुक्र को वीनस कहते हैं, वीनस जो सौंदर्य की देवी है। अब यहाँ प्रेम रोमांस के साथ जो 25 अगस्त से 18 सितंबर तक का वक्त है, जब केतु के साथ शुक्र की युति होगी तो ये भ्रम देगा। भ्रम के कारण व्यक्ति सोचने समझने की शक्ति खो देता है। घटनाएं जो वास्तविक है या अवास्तविक वो देख नहीं पाता। भौतिक विलासिता से भी असंतुष्टि देता है जब शुक्र और केतु की युति होता है, क्योंकि दिशाहीन केतु प्रेम के ग्रह शुक्र को रिश्तों में विभिन्न दिशाओं में ले जाता है, संघर्ष, गलतफहमी करवाता है और आपको एहसास तक नहीं होने देता। यानी रिश्तों में भ्रम, अहंकार, झगड़े, लड़ाई देता है ये युति। भ्रम और माया का ग्रह केतु, भौतिक सुख के ग्रह शुक्र, तो शुक्र केतु योग मकर राशि वालों आपके लिए कैसा रहेगा? देखिए, सबसे पहली बात तो आपके नवम भाव में शुक्र आ रहे हैं, यहाँ पर केतु पहले से विराजमान है। अगर कोई काम की शुरुआत करने जा रहे हैं तो अभी रुक जाइए, नहीं तो गलत निर्णय ले लेंगे, फिर मुश्किल में पड़ जाएंगे, इसलिए अभी ध्यान रखें। और दूसरा, बहुत गहराई से चीज़ों को सोच समझकर फिर आगे बढ़िए। जो यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको धोखा मिल सकता है, किसी की बातों में मत आइएगा।
शनिदेव की मूल राशि है मकर। अब यहाँ पर शनिदेव मूल त्रिकोण कुंभ राशि में सर्वप्रथम तो यहाँ पर नए कार्यों की शुरुआत से आपको बचना होगा। धन के मामलों में जितना हो सके मैनेजमेंट का ध्यान रखें, यानी कि आप कहाँ खर्च करना है, क्या नहीं करना है, तमाम चीज़ों को नज़रें बनाए रखें और बिजनेस के मामलों में ज़्यादा आपको प्रयास करना होगा, मेहनत करना होगा, तब जाकर आपको लाभ होगा। गृहस्थ जीवन की बात करें तो छोटी छोटी बातों को बड़ा ना बनाएं। रिलेशन में जितना बॉन्डिंग अच्छी रहेगी उतना अच्छा। ऊपर से साढ़े साती का अंतिम चरण चल रहा है। मेहनत कीजिए, मेहनत से सफलता है। रिश्तों में तालमेल बनाए रखें, ईमानदारी रखें, पारदर्शिता रखें। शुक्र आपके पांचवें दसवें भाव के स्वामी होकर आपके नौवें भाव में रहेंगे। अनुकूल परिणाम प्राप्त होगा, तेजी से आगे बढ़ेंगे। इस समय खुद में आप अच्छा बदलाव देखेंगे। नई नौकरी के प्रस्ताव मिल सकते हैं, खासकर जो लोग विदेश से जॉब करना चाहते हैं उनके लिए समय अनुकूल है। पदोन्नति के योग बनेंगे, खुद का काम करते हैं आपको ज़्यादा लाभ होगा। जो व्यापारी भाई हैं उनको प्रगति होगी और जीवन साथी के साथ तालमेल बनाकर चलिएगा। स्वास्थ्य के मामलों में आपका यहाँ पर स्वास्थ्य में बड़ी टेंशन नहीं है, इसलिए आपको घबराना नहीं है। लेकिन रोजगार की तलाश में जो युवा वर्ग हैं उनको थोड़ा और मेहनत करना है और समय का फायदा उठाना है। घर में कोई सुख साधन की वस्तु लाना चाहते हैं तो अभी रुक जाइए। जो विद्यार्थी हैं खासकर मेहनत कीजिए। और इस समय भाग्य भाव यानी नौवें भाव में शुक्र के आने से हर इच्छा पूरी चुकी कर रहा है। संपत्ति, प्रॉपर्टी, ज्वेलरी खरीदने के योग है, पर सोच समझ कर खरीदना है और अपना बजट देख कर ही कीजिएगा। ये नहीं कि एकदम से आप तैश में आकर कुछ भी कर रहे हैं, ऐसा करने से बचें। विद्यार्थियों के लिए जिज्ञासा बढ़ेगी, आप कुछ नया सीखना चाहेंगे। परिवार वालों का हर कदम पर आपको सपोर्ट मिलेगा, ये आपके लिए प्लस पॉइंट है और ये चीज़ें आपको आगे बढ़ने में मदद भी करेगी। पार्टनरशिप में काम करते हैं तो सही से पेश आए, छोटी छोटी बातों का बतंगड़ मत बनाइएगा। रोज भोर के समय या रात सोने के पहले ओम सुम शुक्राय नमः इस मंत्र का जप करें, अच्छा होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।